हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं कि आप सभी लोग एकदम बढ़िया होंगे। दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं, आज हमारे सामने खड़ी है maruti invicto, या फिर आप इसे रीबैज्ड हाई क्रॉस बोल सकते हैं। रीबैज करने के साथ साथ मारुति ने ना इसमें अपना टच देने की कोशिश करी है और मोर ओवर जिसके लिए मारुति जानी जाती है, थोड़ा सा ना प्राइस कम करके ये कार अब आपको मिलने वाली है। लगभग इसका एक लाख रुपए कम हो जाता है प्राइस, लेकिन एक लाख रुपए कम होने के बावजूद भी आपको कितनी पड़ती है? तो भैया ये वाला वेरिएंट है अल्फा प्लस सेवन सीटर, अट्ठाईस लाख बयालीस हजार रुपए इसका एक्स शोरूम प्राइस है। और फिलहाल मैं हूँ प्रेम मोटर्स नेक्सा शोरूम ग्वालियर में, और यहाँ इसकी प्राइस आपको लगभग लगभग साढ़े तैंतीस लाख पड़ जाएगी। इसको केवल दो वेरिएंट्स में लॉन्च किया गया है, जीटा प्लस और अल्फा प्लस। जीटा प्लस में आपको सेवन सीटर और एट सीटर का वेरिएंट मिलेगा। अल्फा प्लस जो कि ये वाला मॉडल है, इसमें केवल आपको seven seater with captain seats मिलने वाली है। प्राइस स्टार्ट हो जाती है 24.79 और इसकी तो ऑलरेडी मैं बता चुका हूँ 28.42 लाख एक्स शोरूम। अब 33 लाख साढ़े तैंतीस लाख लगाने के बाद इस कार में आपको क्या मिलता है, यही आज की इस वीडियो में हम जानेंगे। और शुरुआत करते हैं इसके की फॉब से। तो कुछ इस तरह के की फॉब आपको देखने को मिलते हैं, जिसमें लॉक अनलॉक और बूट रिलीज के बटन दिए हुए हैं। वहीं पीछे आपको सुजुकी का लोगो है और दोनों कीज आपकी स्मार्ट होने वाली है। ग्रिल आप देख सकते हैं, कुछ इस तरह की आपको नेक्सा वेव ग्रिल देखने को मिलेगी, जो ग्लॉसी ब्लैक फिनिश में काफी उभर के आ रही है। क्रॉस बार क्रोम एसेंट देखने को मिलते हैं, बीच में आपको सुजुकी का लोगो। वहीं नीचे देखेंगे तो आपको 360 डिग्री कैमरा की प्लेसमेंट देखने को मिल जाएगी दोस्तों। नीचे आएंगे तो थोड़ा सा आपको नंबर प्लेट की प्लेसमेंट, स्किड प्लेट जो फ्रंट की है आपको सिल्वर कलर में ऑफर करी जाती है। रेडिएटर ग्रिल आप देख लीजिए, मैट ब्लैक फिनिश में आपको देखने को मिलती है गाइज। ये रही अंडर बॉडी और ग्राउंड क्लियरेंस की बात करें तो 185 mm का ग्राउंड क्लियरेंस यहाँ मिलता है। बाकी फ्रंट प्रोफाइल देखो यार, आपको ये फ्रंट प्रोफाइल ना बहुत बढ़िया लगती है। 1850 mm की पूरी चौड़ाई यहाँ पे आपको ऑफर करी जाती है। बॉडी लाइन पे ये जो क्रीचर्स है ना, इस कार को काफी मस्कुलर लुक प्रोवाइड करते हैं। बाकी ये रहे आपके वाइपर्स, और ऊपर देखेंगे तो आपको यहाँ पे मस्त सी पैनारोमिक सनरूफ देखने को मिलेगी। रूफ रेल्स वगैरह नहीं दी है, शार्क फिन एंटीना ऑफर किया जाता है। इस कार की फ्रंट प्रोफाइल काफी बल्कि आपको देखने को लगेगी। बात कर लीजिए इसके हेडलाइट सेटअप की, तो पहले नजर मार लीजिए इसके डीआरएल्स पे। कुछ इस तरह से ऑफर एलईडी में किए जाते हैं। ट्विन एलईडी हेडलाइट का आपको यहाँ पे सेटअप देखने को मिलता है। वहीं नीचे आएंगे तो ये रहे आपके एलईडी में इंडिकेटर्स। बाकी नीचे आप देख सकते हो यहाँ पे ना आपको चार चार पार्किंग सेंसर्स ऑफर किए जाते हैं। फ्रंट प्रोफाइल आपकी इस कार की ना काफी बोल्ड, मस्कुलर और बल्कि बल्कि फील होती है गाइस। सबसे असली बात तो तब आती है जब इस कार को आप साइड प्रोफाइल से देखते हैं, क्योंकि यह भैया मारुति की सबसे लंबी कार है। लंबाई है इसकी 4755 mm, पूरा हाई क्रॉस ही है, तो भैया पूरी इनोवा ही समझ लीजिए इसको आप।
साइड प्रोफाइल से काफ़ी बेहतरीन आपको देखने को मिलती है। बड़े बड़े आपके इसमें व्हील आर्चेज ऑफर किए जाते हैं। साइड क्लैडिंग की बात करेंगे तो आपको यहाँ पे कोई भी क्रोम एसेंट देखने को नहीं मिलता है। मैट ब्लैक फिनिश में आपको नीचे थोड़ी सी पट्टी है, बस उतना ही है, और कुछ ऑफर नहीं किया जाता है। इधर आप देख लीजिए, कोई भी आपको एज सच रिक्वेस्ट सेंसर यहाँ पे देखने को नहीं मिलेगा। विंडो लाइन पे आपको यहाँ पे क्रोम का यूज देखने को मिल जाएगा। पिलर्स वगैरह सब कुछ देख लीजिए, आपको यहाँ मैट ब्लैक फिनिश में ऑफर किए जाते हैं। और कार बहुत ऊंची है दोस्तों। क्वार्टर पैनल देख लीजिए, सेवन सीटर के हिसाब से आपके क्वार्टर पैनल काफ़ी बढ़िया है, काफ़ी बड़े बड़े हैं, एयरी फील होते हैं। व्हील आर्चेस यहाँ पे आपको मैट ब्लैक फिनिश में देखने को मिल जाएंगे, चौड़े हैं, अच्छे हैं। टायर्स की बात करें तो देख सकते हैं आपको यहाँ पे 215 60 आर 17 इंचेस के tubeless radial tyre, dual tone में आपको यहाँ पे अलॉय व्हील्स देखने को मिल जाते हैं। बाकी आपको फ्रंट और रियर दोनों जगह आपको डिस्क ऑफर किए जाते हैं दोस्तों। बस थोड़ा सा डिफरेंस ब्रेक्स में यही है कि आपको यहाँ फ्रंट में वेंटिलेटेड डिस्क और रियर में सॉलिड डिस्क ऑफर किए जाते हैं गाइस। ये देख लीजिए, आपको फ्रंट का डिस्क देखने को मिलता है। बॉडी कलर में ही यहाँ पे आपको ओ आर वी एम्स देखने को मिल जाएंगे, उसी के ऊपर एल ई डी के टर्न इंडिकेटर्स। नीचे देखेंगे तो आपको 360 डिग्री कैमरा प्लस पडल लैंप यहाँ पे देखने को मिलता है। इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल और रिट्रैक्टेबल यहाँ पे आपको ये ओ आर वी एम्स ऑफर किए जाते हैं। ऊपर आके देखेंगे तो आपको यहाँ पे मस्त सी पैनोरामिक सनरूफ देखने को मिल जाएगी। बाकी ये रहा आपका शार्क फिन एंटीना जो कि बॉडी कलर में है। चलिए बात कर लेते हैं इस कार के रियर प्रोफाइल से। तो रियर प्रोफाइल से भी ना ये कार आपको काफ़ी अच्छी खासी बल्कि फील होती है। 1790 एम एम की पूरी इसकी हाइट है। पीछे एक सुजुकी का लोगो देखने को मिलेगा, क्रोम की स्ट्रिप ऑफर करी जाती है। थोड़ा सा नीचे जाएंगे तो आपको यहाँ पे 360 डिग्री कैमरा या रिवर्स कैमरा ऑफर किया जाता है। दो आपको एलईडी लाइट्स यहाँ पे देखने को मिलेंगी नंबर प्लेट इल्यूमिनेशन के लिए। रियर वाइपर्स हैं, डिफॉगर लाइंस है, हाई माउंट स्टॉप लैंप और आपको शार्क फिन एंटीना देखने को मिल जाएगा। वहीं नीचे आएंगे तो आपको यहाँ पे चार चार रिवर्स पार्किंग सेंसर ऑफर किए जाते हैं दोस्तों। स्पेयर टायर की बात करें तो देख लीजिए, स्पेयर टायर आपको यहाँ पे अंदर नीट प्लेस किए गए हैं। और सस्पेंशन वगैरह देख लीजिए, फ्रंट में आपको मैकफर्सन स्ट्रट, रियर में टॉर्सन बीम सस्पेंशन देखने को मिलता है। हाइब्रिड की बैजिंग ऑफर करी जाती है। इधर आपको invicto की बैजिंग देखने को मिल जाएगी। बात कर ली जाए इसके टेल लाइट सेटअप की तो कुछ इस तरह से आपको एलईडी का टेल लाइट सेटअप ऑफर किया जाता है। इंडिकेटर और पार्किंग ब्रेक वगैरह आपके हेलोजन में है, लेकिन पूरा सेटअप आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से आपको देखने को मिलता है। एक स्पेशल चीज़ दिखाता हूँ, इसमें काफ़ी बढ़िया से आपको ये स्पॉइलर देखने को मिलते हैं जो इस कार को ना काफ़ी स्पोर्टी लुक देते हैं और काफ़ी लुक्स को इन्हांस कर देते हैं। चलिए बात कर लेते हैं इस कार के बूट स्पेस की। तो देखिए ये आपका ना सेवन सीटर वेरिएंट है, इसमें आपको वन टच ओपन बूट देखने को मिलता है। हाई क्रॉस की तरह ही सेम है एकदम। बूट स्पेस की बात करी जाए तो 239 लीटर्स का बूट स्पेस थर्ड रो खड़े होने के बाद भी मिलता है। अच्छी बात यह है कि आपको फ्लैट बूट ऑफर किया जाता है। इधर आपको एक केबिन लैंप ऑफर किया जाता है हेलोजन में। बाकी ये जगह आपको देखने को मिलती है जहां आप टूल्स वगैरह रख सकते हैं।
रियर सीट्स आपको 50-50 स्प्लिट में देखने को मिलेंगी। तीन हेडरेस्ट है, तीसरा हेडरेस्ट आप यहाँ पे जाके लगा सकते हैं, ये जगह दी हुई है तीसरे हेडरेस्ट को प्लेस करने के लिए। बाकी बाहर से देखेंगे तो कुछ इस तरह से आपको कार का Dashboard नजर आएगा और जो पैनोरामिक सनरूफ के साथ व्यू आ रहा है काफ़ी बढ़िया आ रहा है। यहाँ से देखिए आप इसको वन टच में बंद भी कर सकते हैं, कुछ इस तरह से ये आपका बंद हो जाता है। वहीं आप दूसरी तरफ आएंगे तो इधर आप फ्यूल लिड देख पाएंगे। फ्यूल टैंक कैपेसिटी की बात करें तो 52 लीटर्स का फ्यूल टैंक आपको यहाँ पे देखने को मिलता है। ये तो हो गया आपका कंप्लीट एक्सटीरियर। चलिए बात करते हैं इस कार के Interiors की और देखते हैं कि तैंतीस लाख साढ़े तैंतीस लाख लगा रहे हैं तो Interiors में आपको क्या देखने को मिलता है। इधर आपको क्रोम में हैंडल्स ऑफर किए जाते हैं, रिक्वेस्ट सेंसर वगैरह आपको यहाँ देखने को नहीं मिलता है। एक बार डोर पैनल पर नजर मार लीजिए, आपको ब्लैक टोन में और ये क्रोम फिनिश में आपको डोर पैनल देखने को मिलता है। ये पोर्शन आपका सॉफ्ट टच में है। ऊपर देखेंगे तो ये भी आपका सॉफ्ट लेदर में ऑफर किया जाता है। बाकी सारा ये सब हार्ड मिलता है। बॉटल होल्डर की प्लेसमेंट, अम्ब्रेला होल्डर की प्लेसमेंट इधर आप देख सकते हैं। यहाँ पे आपको स्पीकर की प्लेसमेंट मिलती है। टोटल छह स्पीकर्स यहाँ पे आपको ऑफर किए जाते हैं। यहाँ पे आपको थोड़ा कॉपर फिनिश का टच दिया गया है। क्रोम में ये हैंडल आप देख पाएंगे। बाकी आपको यहाँ पे दो मेमोरी फंक्शंस ऑफर किए जाते हैं। पावर विंडो के कंट्रोल्स, ड्राइवर साइड आपको वन टच देखने को मिलती है। यहाँ पे आपको लॉक अनलॉक का बटन, ये आपके ओ आर वी एम्स के कंट्रोल, इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल और रिट्रैक्टेबल है। चलिए बात कर लेते हैं ड्राइवर सीट की। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको electrically adjustable driver seats offer करी जाती हैं और फ्रंट की दोनों सीट्स आपको वेंटिलेटेड देखने को मिलती हैं। लेदर टच में आपको यहाँ पे सीट्स देखने को मिलेंगी जो काफ़ी कंफर्टेबल है। व्हाइट स्टिचेस आप यहाँ पे देख पाएंगे। ब्लैक टोन में आपको ये सीट्स देखने को मिलती हैं दोस्तों। बाकी एक बार Interiors अगर आप यहाँ से देखेंगे तो कुछ इस तरह से Interiors ऑफर किया जाता है। पैनोरामिक सनरूफ कुछ इस तरह से आपको देखने को मिलती है गाइस। इधर आपको फ्यूल लिड ओपन करने के लिए, ये आपका इंजन भी ओपन करने के लिए, एक्सेलेटर और ब्रेक्स, यहाँ पे आपको डेड पैडल देखने को मिलेगा। ये आपका बूट ओपन करने के लिए, ये रहा हेडलाइट लेवलर और ये एसी के वेंट्स। बाकी Dashboard देख लीजिए, कुछ इस तरह से आपको Dashboard देखने को मिलता है जो काफ़ी बढ़िया लग रहा है। चलिए अंदर बैठ जाते हैं। अंदर बैठेंगे तो सबसे पहले आपकी नज़र पड़ेगी कुछ इस तरह के इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर पे। एनालॉग प्लस डिजिटल का कॉम्बिनेशन है। इधर लेफ्ट साइड में आपको सारे हाइब्रिड के डिटेल देखने को मिलेंगे, राइट साइड में आपको फ्यूल गॉज, टेम्परेचर मीटर और बीच में देखेंगे तो आपको स्पीडोमीटर और बाकी डिटेल्स देखने को मिल जाएंगी। इस इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर को आप एक बार साइड से देखेंगे ना तो आपको देखो पता चलेगा कि काफी स्पोर्टी फील ये देता है। थोड़ा सा और इंप्रूवमेंट फुल्ली डिजिटल होता ना, काफी बढ़िया लगता। चलिए बात कर लेते हैं स्टीयरिंग कॉलम की। तो स्टीयरिंग कॉलम आपको राउंड देखने को मिलता है, लेदर रैपिंग वगैरह ऑफर करी जाती है, सुजुकी का लोगो, एयरबैग की बैजिंग, टोटल छह एयरबैग एज ए स्टैंडर्ड कर दिए गए हैं। इधर आप देख सकते हैं सारे आपको इंफोटेनमेंट स्क्रीन के कंट्रोल्स ऑफर किए जाते हैं दोस्तों। वॉल्यूम प्लस माइनस हो गया, वॉइस कमांड्स वगैरह हो गया, सब कुछ यहाँ पे आपको देखने को मिलता है। दूसरी तरफ जाएंगे तो आपको यहाँ पे क्रूज कंट्रोल ऑफर किए जाते हैं। इधर आपको paddle shifters with automatic headlamps और ये रहे आपके वाइपर्स के कंट्रोल। स्टीयरिंग कॉलम आपका टिल्ट और टेलीस्कोपिक सपोर्ट के साथ यहाँ पे ऑफर किया जाता है दोस्तों।
चलिए बात कर लीजिए इंफोटेनमेंट सिस्टम की, तो यहाँ पे आपको 10 इंचेस का इंफोटेनमेंट सिस्टम देखने को मिलेगा जो एंड्रॉइड ऑटो और एप्पल कार पे सपोर्ट करता है। बाकी देख लीजिए एकदम सेम इंटरफेस हाई क्रॉस जैसा ही है। वॉलपेपर वगैरह भी आपको यहाँ से सेट करने का ऑप्शन मिल जाता है। टच रिस्पॉन्स की बात करें तो ये आपको काफ़ी बढ़िया टच रिस्पॉन्स ऑफर करता है। बाकी यहाँ पे आपको ना वॉल्यूम प्लस माइनस और ये सारे फिजिकल बटन्स भी देखने को मिल जाते हैं दोस्तों। यहाँ पे आपको हैजार्ड की लाइट, एसी के वेंट्स, उसी में आपको किनारे किनारे क्रोम में, सैटिन क्रोम में देखने को मिल जाएगा, काफ़ी बढ़िया लग रहा है। एसी की बात करें तो यहाँ पे आपको डुअल जोन एसी देखने को मिलता है, ऑटोमेटिक एसी है। ये रहे आपके फ्रंट की दोनों वेंटिलेटेड सीट्स के कंट्रोल। बाकी ये नीचे देख सकते हैं आपको ये एसी के कंट्रोल देखने को मिल जाएंगे। ये आपका 360 डिग्री कैमरे वाला बटन, चलिए एक बार ना आपको दिखा भी देता हूँ। बहुत ज़्यादा अच्छी नहीं बोल सकते हैं, ठीक ठाक मैनेजेबल आपको 360 डिग्री कैमरा ऑफर किया जाता है। नीचे आपको ये हो गया electronic parking brakes, auto hold का फंक्शन, यहाँ से आप नीचे से ड्राइव मोड चेंज कर सकते हैं। चलिए एक बार देख लेते हैं, इको और पावर दो ड्राइव मोड्स आपको यहाँ पे देखने को मिलते हैं दोस्तों। नीचे आपको ईवी मोड में स्विच करने के लिए यहाँ पे ट्रैक्शन ऑफ का बटन देखने को मिलता है। बाकी गियर बॉक्स देख लीजिए, कुछ इस तरह से आपको ऑटोमेटिक गियर बॉक्स यहाँ पे ऑफर किया जाता है। चलिए एक बार रिवर्स कैमरा भी आपको दिखा लिया जाए तो देखिए कुछ इस तरह से आपको रिवर्स कैमरा ऑफर किया जाता है। सेटिंग्स वगैरह आप यहाँ से अपने हिसाब से चेंज कर सकते हैं। बर्ड आई व्यू मतलब 360 डिग्री व्यू आपको यहाँ पे ऑफर किया जाता है। क्वालिटी ठीक ठाक है, बहुत बेकार नहीं है, ठीक ठाक है। Dashboard पे नजर मारेंगे तो कुछ इस तरह से आपको कंप्लीट एकदम बहुत फ्यूचरिस्टिक Dashboard देखने को मिलता है। एक टाइप सी का पोर्ट, एक यूएसबी पोर्ट, दो कप होल्डर, आर्मरेस्ट आपका सॉफ्ट में है लेकिन कुछ इस तरह से खुलता है और काफ़ी बड़ा स्पेस आपको आर्मरेस्ट के नीचे देखने को मिल जाएगा। ग्लव बॉक्स की बात करें तो देखो सॉफ्ट ओपन ग्लव बॉक्स यहाँ पे देखने को मिलता है, धड़ से नहीं खुलेगा, थोड़ा सा यहाँ पे स्पेस देखने को मिलता है। एक बारह वोल्ट का यहाँ पे सॉकेट ऑफर किया जाता है। Dashboard पर नजर मार लीजिए, आपको कुछ इस तरह का Dashboard देखने को मिलेगा। सॉफ्ट टच का यहाँ पे बहुत अच्छे से इस्तेमाल किया, ये देखो ये आपका सॉफ्ट है, बाकी सब ऊपर हार्ड है। सॉफ्ट में भी आपको व्हाइट पाइपिंग और व्हाइट स्टिचेस देखने को मिल जाएंगे। ड्राइवर सीट में आपको वैनिटी मिरर ऑफर किया जाता है विद लैंप। को पैसेंजर साइड में देखेंगे वहां पे भी आपको वैनिटी मिरर ऑफर किया जाता है विद लैंप। केबिन लाइट्स देख लीजिए, आपको यहाँ पे हेलोजन में ऑफर करी जाती है और ये पूरा कंसोल ना ब्लैक कलर में दिया है जो काफी बढ़िया लगता है। बाकी देख लो आपको यहाँ पे एक एसओएस का बटन भी देखने को मिलता है दोस्तों। बाकी यहीं पे आपको सारे पैनारोमिक सनरूफ, कर्टेन्स वगैरह के कंट्रोल्स यहाँ पे आपको देखने को मिलते हैं। देखिए चलो मैं ऑपरेट करके दिखाता हूँ। इस बटन से आपके कर्टेन्स बंद और ओपन हो जाते हैं। कर्टेन्स के क्वालिटी की बात करें तो आप खुद ही देख सकते हैं कर्टेन्स की क्वालिटी ना आपको हाई राइडर से बेहतर मिली है। कर्टेन्स इसमें काफ़ी बढ़िया है और इस वाले बटन से आप पैनोरामिक सनरूफ ऑपरेट कर पाएंगे। वन टच में आप ऑपरेट कर सकते हैं। एक बार इसको भी खोल के देख लेते हैं। ये देखिए इतना खुलेगा, देखो इतना खुल जाएगा, बाकी वन टच में ही आप इसको क्लोज कर पाएंगे। चलो लगे हाथ टच कर लेते हैं इसका एंटी पिंच फीचर। तो भाई देखो रिग्रेट हो रहा है मुझे इसका ये एंटी पिंच फीचर चेक करने में, पूरा मेरा हाथ इसके अंदर दब गया था। अभी देखो निशान देखो, ये देख रहे हो मेरे हाथ पे ना काफ़ी बड़ा निशान पड़ गया है। तो गलती से भी मारुति की कारों के ना सनरूफ का एंटी पिंच फीचर ट्राई मत करना, बच्चों को यहाँ से बाहर मत निकालना। बाकी ग्रैब हैंडल्स वगैरह देख लीजिए, आपको अच्छे से यहाँ पे देखने को मिलता है। और सबसे बढ़िया बात है ड्राइवर साइड में भी आपको ग्रैब हैंडल्स ऑफर किए जाते हैं दोस्तों। ये तो हो गया आपका कंप्लीट फ्रंट का Dashboard, आप देख सकते हैं काफी बढ़िया लग रहा है। अब चलते हैं सेकंड रो में और सेकंड रो के सीटिंग कंफर्ट की बात कर लेते हैं। यहाँ पे भी आपको क्रोम में डोर हैंडल्स देखने को मिलते हैं। डोर पैनल देख लीजिए कुछ इस तरह से, यहाँ पे भी सेम डोर पैनल है, कुछ भी अलग नहीं है। बस यहाँ पे देखो आपको शर्ट कर्टेन्स देखने को मिल जाते हैं जो काफ़ी बढ़िया है, लेकिन इस पर भैया चंडीगढ़ साइड में मस्त चलान होता है। बाकी देख लो यार सेकेंड रो में यहाँ पे आपको कैप्टन सीट्स ऑफर करी जाती हैं, इंक्लाइन कर सकते हैं, स्लाइड कर सकते हैं। और अब देखिए आर्मरेस्ट आपको सेपरेट आर्मरेस्ट दोनों के लिए देखने को मिलता है। कंफर्ट की बात करेंगे, अभी अंदर चलते हैं। पहले लेदरेट सीट्स आपको यहाँ पे ऑफर करी जाती हैं, वाइट स्टिचेज वगैरह है। एक बार अंदर बैठ लिया जाए, जब आप अंदर बैठेंगे ना तो सेकंड रो के सीटिंग कंफर्ट की ना कोई कंपैरिजन नहीं है। अल्टीमेट आपको नी रूम देखने को मिलता है। आपको थाई सपोर्ट में थोड़ी सी कमी महसूस होगी क्योंकि यहाँ पे ऑटोमन वगैरह नहीं दिया है। आपको यहाँ पे लेग रूम वगैरह भी सफिशिएंट मिलता है। मैगजीन होल्डर आपको देखने को मिलता है। दूसरी तरफ भी आपको मैगजीन होल्डर ऑफर किया जाता है। ये रहा आपका यूटिलिटी हुक ग्रॉसरी वगैरह लटकाने के लिए। बाकी यहाँ देखिए आपको डुअल जोन एसी देखने को मिलता है दोस्तों। वही नीचे आपको यहाँ दो टाइप सी पोर्ट देखने को मिलते हैं, काफ़ी बढ़िया सहूलियत है, पीछे होने चाहिए टाइप सी पोर्ट वगैरह, आ, लेकिन 12 वोल्ट का सॉकेट नहीं है। एकदम फ्लैट आपको सरफेस देखने को मिलता है। Dashboard पे नज़र मारेंगे तो कुछ इस तरह का आपको Dashboard ऑफर किया जाता है दोस्तों। बाकी पैनारोमिक व्यू देखेंगे तो मज़ा ही आ जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं आपको कुछ इस तरह से एसी के वेंट्स ऑफर किए जाते हैं। केबिन लाइट आपको सेकंड रो में हेलोजन में देखने को मिलती है। Grab handles with coat hook hanger. और ये देख लीजिए ये आपके ना एम्बियंट लाइटिंग का सेटअप यहाँ पे देखने को मिलता है दोस्तों। इधर भी आपको एकदम एग्जैक्ट सेम सेटअप देखने को मिलता है। बाकी बीच में देख सकते हैं आपको यहाँ पे एक ट्रे देखने को मिलती है, प्लस साथ में उसी में दो कप होल्डर्स आपको देखने को मिल जाते हैं। सबसे बढ़िया बात, ये बस आराम से फोल्ड हो सकता है, जिससे आप ना तीसरी रो में जाना चाहो तो यहाँ से भी एक्सेस कर सकते हो। बाकी थर्ड रो में स्टैंडर्ड तरीका एक्सेस करने का यह है कि ये वाली सीट आपकी कुछ इस तरह से ना देखो, ये ऐसे फोल्ड हो जाएगी, आगे स्लाइड हो जाएगी। यही नहीं, दूसरी साइड वाली कैप्टन सीट्स भी स्लाइड हो जाती है। चलिए एक बार ना अंदर चल के पहले मैं आपको थर्ड रो दिखा देता हूँ। तो देख लीजिए कुछ इस तरह से आपको 50-50 स्प्लिट में तीन एडजस्टेबल हेडरेस्ट के साथ थर्ड रो देखने को मिलती है। लेदरेट सीट्स आपको ऑफर करी जाती है। ये देखिए तीसरा हेडरेस्ट यहाँ लगता है। बाकी ऊपर केबिन लाइट्स यहाँ पे भी आपको हेलोजन में देखने को मिलती है दोस्तों। और पीछे की ना तीनों पैसेंजर्स के लिए आपको seat belt plus grab handles, थोड़ा सा स्पेस देख सकते हैं यहाँ पे, और एक 12 वोल्ट का सॉकेट ऑफर किया जाता है, दो कप होल्डर्स ऑफर किए जाते हैं।
और दूसरी साइड जाएंगे तो यहाँ पे आपको 12 वोल्ट का सॉकेट तो नहीं मिलेगा, कप होल्डर, थोड़ा सा स्पेस और ये पेपर क्लिप होल्डर ऑफर किया जाता है। थर्ड रो की सीट्स को भी ना आप चाहे तो देखो यहाँ से इंक्लाइन कर सकते हैं दोस्तों। बाकी देखो Dashboard यहाँ से कुछ इस तरह से आपको देखने को मिलता है और यहाँ पे पैनोरामिक सनरूफ का व्यू बहुत बढ़िया, बहुत अल्टीमेट लगता है दोस्तों। चलिए सीटिंग पोस्चर की बात कर ली जाए तो सेकंड रो की सीट्स काफ़ी आगे हैं इस समय, इसीलिए यहाँ पे आपको ना लेग रूम में कोई प्रॉब्लम नहीं मिलेगी। लेकिन देख रहे हो घुटना एकदम स्ट्रेट करना पड़ रहा है आपको, थाई सपोर्ट वगैरह कुछ भी नहीं है। लंबी जर्नी एज सच क्या बोलना, लंबी जर्नी इस वाले रो में नहीं हो सकती है दोस्तों। Last but not the least बात कर ली जाए इसके इंजन बे की, तो आपको एक्सेस करना हो तो देखो यहाँ पे आपको लीवर दिया हुआ है, यहाँ से पुल करके इंजन बे आप एक्सेस कर सकते हो दोस्तों। बाकी जब आप इसका बोनेट उठाएंगे ना तो सीरियसली में इसका बोनेट काफ़ी हैवी है, लगता ही नहीं है कि मारुति का है। इंजन की बात कर ली जाए तो इसमें आपको 2 litre N line 4 cylinder petrol engine offer किया जाता है, जो 150 bhp की पावर 188 न्यूटन मीटर का टॉर्क देने वाला है। बाकी देखो आपका ये हाइब्रिड वर्जन है तो इसमें आपको 201 वोल्ट की बैटरी भी देखने को मिलती है। इंसुलेशन वगैरह देख लीजिए, काफ़ी अच्छे से यहाँ पे आपको प्रोवाइड किया जाता है दोस्तों। तो दोस्तों ये थी आपकी Maruti Invicto Alpha plus 7 seater variant. Total price आपकी पड़ती है लगभग 33 लाख के आसपास ऑन रोड। अब आप बताइएगा कि 33-34 लाख क्या आप इस कार के लिए लगाना पसंद करेंगे कि नहीं। बाकी वीडियो कैसी लगी कमेंट में जरूर बताइएगा, कोई भी डाउट हो कमेंट में आप पूछ सकते हैं। लगे हाथ चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।